आनिलबिज ने भी कही न कहीं अंदर खाने में नाराज की जताई थी, साफ तोर पर उन्होंने नहीं कहा था और जुस तरीके से सीनिया नेता अनिलबिज और उनको कोई बड़ी ज़पना चुनाओ के बात से जिस तरीके से उनकी सहयोगी है वो कही न कहीं उननसे रिष्टा तोड़ना ये भी बहुत जादा एफेक्ट करेगा और कहीं न कहीं मनोर लाल कटर का देखे जिस तरह से कितने साल भी रोड़ने उनका अपसे यही है कि दुश्चिन चुटाला भारतिया पार्टी के खिलाब बोलते दिखाई दे रहें ऐसे में वो कहीं न कहीं चाहा रहे हैं राव साहब यानि कि राव इंदर जीत सिंग हरियाना भारतिया जनता पार्टी के अंदर इस वक्त वोनेता जो सबसे ज़्यादा सुर्कियों में बना हुआ है भले ही भारतिया जनता पार्टी ने मनोहर लाल खटर को पद से हटा करके नायब सिंग सैनी को मुक्या मंत्री बनाया हो सूबे के मुखिया नायब सिंग सैनी हो लेकिन चर्चाओं के केंदर में है नायब सिंग सैनी नहीं बलकि राओ इंदर जीत सिंग और उसका कारण है यहां पर उन्हें तवज्यों ना देना और वो भी केवल केंदर तक नहीं बलकि राज्येस्तर पर भी जहां उने चोड़कर भाजपा में और 2014 में जब भारती जंता पार्टी हरियाना विदान सभा में 47 सीड़े जीत कर पूर्ण बहुमत हासिल करती है तो उस वक्त राओ इंद्र जेत सिंग ये उमीद लगाते हैं कि मुख्य मंत्रे की कुर्सी उन्हें मिल सकती है लेकिन वो मौका उन अनसद लोक सेवह में बनते हैं तो उन्हें केंद्रियर राज्ये मंत्री तक सीमित कर दिया जाता है यानि की कैविनेट मंत्री नहीं बनाया जाता है इसके बाद राउं इंद्र जेत सिंग नहीं بल्कि उनके तमाम समर्थकों में बीजेपी के प्रती नाराजगी देखने को मिलती है और इस नाराजगी की बाद यहाँ पर भारती जनलता पार्टी के ही नए सांसद चौधरी धर्मबीर सिंग भी कहते नजर आते हैं कि इससे पार्टी को विधान सभा में नुकसान उठाना पड़ सकता हैसे में कि राव इंदर जीत सिंग जिस प्रकार से उन्हें बीजेपी ने लगतार वो तवज्यू नहीं दी जो वो कहीं न कहीं खुद के लिए मान करके चल रहे थे कि इसके बाद वो तक्रीबन 11 सालों बाद कॉंग्रेस में वापसी करेंगे या उनके रहते हुए भारती जनता पार्टी विधान समा में बड़ा जटका खाने वाली है से और भी कई सवाल है और उन तमाम सवालों पर नियूजूम में मौजूद अपने तमाम सहयोगियों से चर्चा करेंगे हमार साथ सिराज सब चो पहले हैं सिराज हरियाना भारती जनता पार्टी खासत और क्या उनकी नाराजगी विधान समा में बीजेपी पर भारी बड़ सकती है जी बिल्कुल इसमें कोई दोरानी और खास तोर पर देखा जाये तो भारती जनता पार्टी के लिए हरियाना में मुश्कले कम होने का नाम नहीं ले रही है और देखा जाये तो लोगसभा चुना में जिस तरीकी से भारती जनता पार्टी को नुकसान हुआ है जाहिड सी बात है अब कहीं न कहीं विधान सभा चुनाओं में भी भारती जनता पार्टी के हां से सत्ता जाते हुए नजर आएगी और खास तो पर देखा जाये तो तमाम जो सयोगी दल थे वो कहीं न कहीं को विधान सभा में साफ हो जाएगी तनुझ विपक्ष लगतार कह रहा है कि विधान सभा में साफ हो चुकिए और अगर हां तो यहां क्या वो प्रमुक कारण हो सकते हैं श्रह अबस बढूर नहीं हो पाया और जहां पर मनोहल लाल कясक्टर को लेकर बड़े सवाल खड़े होते हैं कि नोकरी नहीं दी गई बेरोजगारी बड़ा मुद्धा था बहेंगाई बड़ा मुद्धा था और यहाँ पर किसान अंदुलन मैं शुरू में बता दिया तो कहीं ना कहीं मनोहर लाल की जो सरकार थी वो गिरती नजर आई और फिर यहाँ पर सरकार रहां पर प्रियास करता नजर आहां कि सरकार गर जा लेकिकी निस वार स्टी संवां्पार पानच по पर से मट जाती है, इसमें साब पता लगता है कि इस बार हर्याणा के अंदर भारती जन्ता पार्टी की इस्तिति बेहत जादा खराब। राउंद्रजीत सिंग चर्चाओं में रहे, प्रफेसर रामिला शर्मा चर्चाओं में रहे, कई बड़े नाम हैं, क्या ये दिगजो की नाराजगी बीजेपी पर इस साल विधान सबा में भारी पढ़ सकती है। चीद सिंग की भी आपने चर्चा की तो कही न कहीं जो समी करड़ बंते हो नसरा रहे हो भारती जन्ता पार्टी के हाग में कहीं नहीं जा रहे है। और इस बार के वधान सबाद चुना में जाहर तोर पर कही न कहीं कांग्रेस इसमें बड़ा हाथ मार सकती है। वहीं दुसियन सिंग चौटाला भी बड़ा फेर बदल कर सकते हैं। और अभै सिंग चौटाला ने भी कही न कहीं मावती को अपना गड़ बंधन के लिए राजी कर लिया है। तो ऐसे में देखें किस तरीके से समीकरण बंते हुए नसरारी है। अगर ऐसा मायावती कुछ ओड कारते हुए नसरा आती है। आभै सिंग चौटाला के साथ क्योंकि जाट वोट बैंक कही न कहीं उनके फेवर में जाता हुए दिखाई देगा। तो ऐसे में कही न कहीं अब पार्टिया अलग अलग दूरी में बढ़ते हुए नसरारी है। और जाहर तोर पर ये बात कही न कहीं भारतियों जंता पार्टी के लिए बेहत मुस्किल भरी हो सकती है। क्योंकि इस बार के विधान सबा चुना में अगर देखा जाये तो कॉंग्रेस पार्टी कहीं न कहीं होते हुए दिखाई देरी अक्षय है। अगर ऐसा हुआ तो जाहर तोर पर उनको नुकसान दे जहलना पड़ सकता है। नुकसान जहलना पड़ सकता है। अब जब बात यहां चौटाला की आ चुकी है तो दुश्यन चौटाला और फिर जेजेपी पर चर्चा क्यों ना हो। मार्च में ही यहां गडबंदर भारते जंदा पार्टी से चूटा था सूबह की दो लोग सबसीटों को ले करके। शानली यहां दुश्यन चौटाला जेजेपी की बात आ चुकी है। और दुश्यन चौटाला की अगर बात की जाए तो जबसे उनों की उनकी यह कह सकते कि भारते जंदा पार्टी के पास तना तनी हुई है गड़ बंदन टूटा है तो तब से यही है कि दुश्यन चौटाला भारते जंदा पार्टी के खिलाब बोलते दिखाईते रहे हैं। कि दुश्यन चौटाला के पास दस विधायक है वो विधायक उनके साथ नहीं है। कुछ विधायक यहां पर गड़बर कर सकते हैं और भारते जंदा पार्टी के साथ दे सकते हैं। यहां पर अगर ऐसी इस्ती दी रही तो दुश्यन चौटाला जब कहते नजर आ रहे हैं कि समर्थन हम भारते जंदा पार्टी से इतर हटके अब कॉंग्रस का करेंगे तो वो इससे भी इंकार कर देंगे। लेकिन अब यहां पर विधान सभा चुनावों की उल्टे गिंती शुरू हो चुकी है। लेकिन क्या अब की बार भारते जंदा पार्टी को हर्यान में बड़ा जटका लगने वाला है। क्या बीजेपी अब की बार सत्ता से रुकसत होने वाली है। या एक बार फिर यहां पर प्रदान मंत्री नरिंद्र मोदी के नाम का जादू चलेगा। और हर्याना में भारते जंदा पार्टी अपनी सरकार फिर से बनाती नजर आएगी। इस पर क्या आपका मानना हैं कॉमेंट बॉक्स में हमें कॉमेंट करकी जरूर वताएं। फिल्हाल के लिए इतना ही। देश और दुनिय के तमाम खबरों के लिए देखते रहें SPN 9।